Hello everyone, welcome to PES, this is Varun Mahajan. तो आप लोगों के साथ मैं एक साल का पूरा करंट अफेयर जो है वो डिस्कस करने जा रहा हूँ। यहाँ पे हम जनवरी 2022 से लेकर दिसंबर 2022 तक पूरा एक साल का करंट अफेयर जो है वो एक घंटे में हम कवर करेंगे। तो आप लोगों के लिए बस यही है कि वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना, तो पूरा कंप्लीट देखोगे तभी आपको जो है वो अच्छे से जो समझ आ पाएगा। तो मैं सारा करंट अफेयर डिटेल में आपका लेकर चल रहा हूँ। इसके अलावा जो है आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है एक साल के करंट अफेयर के लिए। तो ये मैं बहुत डिटेल में आपका लेके चल रहा हूँ। ये सब उन बच्चों के लिए जिन लोगों ने एक पिछले साल का जो है करंट अफेयर जो है वो कवर नहीं किया, तो सिंगल वीडियो में आप यहाँ पे जो है वो पूरा करंट अफेयर जो है वो कवर कर सकते हैं। तो बस यही है। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो आप लोगों ने क्या करना है, लाइक करना है, और हमारे एफर्ट अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कर दो, कमेंट में बताओ कि आप इस चीज़ से खुश हो तो उसके बारे में बता दो नीचे, ठीक है। तो बाकी वीडियो अगर अच्छी लगती है तो आप लोगों ने वीडियो को शेयर भी कर देना है, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना फॉर मोर अपडेट्स। तो जितने भी अपडेट्स जो भी नोटिफिकेशन आएंगे आपको पता चलती जाएंगी हम कौन कौन सी वीडियोस जो है वो अपलोड करते जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बता दूं, ये इसका जो पीडीएफ लेक्चर जो उसकी वो होगी लेक्चर की जो पीडीएफ होगी, तो पीडीएफ आपको जो टेलीग्राम के हमारे ग्रुप में मिल जाएगी। अगर आपको टेलीग्राम का ग्रुप ग्रुप का लिंक चाहिए तो हमारे अबाउट सेक्शन में चले जाओ, वहाँ पे सबके लिंक्स हैं, वहाँ पे इंस्टाग्राम का लिंक भी है, वहाँ पे हमारे फेसबुक ग्रुप का भी लिंक है, वहाँ पे टेलीग्राम का भी लिंक है, ठीक है। तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी। अगर आपने फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया उसको ज्वाइन कर लो, और साथ में इंस्टाग्राम का भी लिंक वहाँ पे आपको अवेलेबल है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट किए। अच्छा, तो पहला देख लेते हैं, हमारा पहला आर्टिकल क्या है, हमारे जे एंड के से ही हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला आर्टिकल देख लेते हैं पर्पल या फिर लेवेंडर रेवोल्यूशन के बारे में। पर्पल या फिर लेवेंडर रेवोल्यूशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या बोला गया है, हमें पता है कि ये जो पर्पल या लेवेंडर रेवोल्यूशन की बात करें, लेवेंडर से ही क्या पता चल रहा है कि किससे एसोसिएटेड है, किससे रिलेटेड है, लेवेंडर से रिलेटेड है, ठीक है। तो हम बोलेंगे कि ये रेवोल्यूशन हमारा कहाँ का है, जे एंड के का रेवोल्यूशन है, तो आप ये याद रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं परम प्रावेग। परम प्रावेग की अगर हम बात करें, ये किस्म का बोल सकते हैं कि सुपर कंप्यूटर है, ठीक है, जिसको कहाँ पे रखा गया हुआ है, आई I S C Bengaluru, ठीक है, यहाँ पे जो है रखा गया हुआ है ये सुपर कंप्यूटर को, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप जो हल्का सा आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं इंद्रायणी मेडिसिटी के बारे में। तो इंद्रायणी मेडिसिटी की अगर हम बात करें तो एक एक हॉस्पिटल है जिसको हम बोलेंगे कि एक सिंगल रूफ है जहाँ पे हर एक किस्म का जो डिजीज का जो है वो ट्रीटमेंट जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये मेडिसिटी जो है कहाँ पे जो है सेटअप की गई है, महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में कहाँ पे की गई है, पुणे में की गई है। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं सिलेंडर लॉरेस के बारे में। तो सिलेंडर लॉरेस की पहले एक काम करो, गूगल में पिक्चर इसकी देखो, क्योंकि इसकी पिक्चर जो देखना ना वो ज़रूरी है। पिक्चर देखोगे तभी आपको क्लैरिटी हो पाएगी इसकी। पिक्चर यहाँ पे मैंने ऐड नहीं की है, तो आप पिक्चर इसकी पहले देख लो, फिर उसके बाद आओ। देखो पहले पिक्चर देखो, देखिए पिक्चर, चलो वापस देखो यहाँ पे क्या बोला गया, यहाँ पे यही बोला गया है कि हमारा इंडिया का पहला सेंचुरी स्लेंडर लॉरिस का जब वो स्टैब्लिश किया जा रहा है, ठीक है, कहाँ पे किया जा रहा है, तमिलनाडु में, ये भी आप यो याद रख सकते हो। नेक्स्ट देखो टू सन मिशन के बारे में बात करते हैं। टू सन मिशन की बात करते हैं तो ये किसका मिशन है, नासा का, ये यूनाइटेड स्टेट्स से उनकी स्पेस एजेंसी। तो हम बोलेंगे इसका मिशन है जिसको लॉन्च किया जाएगा, इसमें क्या किया जाएगा, सन को स्टडी किया जाएगा। दो सन है जिनको स्टडी किया जाएगा, उनका नाम क्या है ये देख लो, एक हेलियोस्वाम, दूसरा आ गया मल्टी स्लिट सोलर एक्सप्लोरर, तो एम यू एस ई, ये नाम के दो सन हैं जिनको जो स्टडी किया जाएगा, ठीक है। तो ये नासा का मिशन है जो कि लॉन्च किया जाएगा, तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी जो आइडिया जो है वो रख सकते हो। अच्छा, फिर हम बात करते हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में, ये तो आप सब जानते हो आई एस एस के बारे में। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये बोला गया नासा जो है वो उसको डीकमीशन करने के लिए बोल रहा है, तो नासा नासा जो है वो डीकमीशन कर देगा यही इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को 2031 तक, ठीक है। जो भी सर्विस में था इसको सर्विस से जो है वो खत्म कर दिया जाएगा स्पेस स्टेशन को, और इसको क्रैश करवा दिया जाएगा कहाँ पे, पैसिफिक ओशन में 2031 में, ठीक है। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं गॉस टी के बारे में। ये क्या एक सैटेलाइट है, वेदर फोरकास्टिंग सैटेलाइट है जो कि लॉन्च की गई नासा के द्वारा। अगर इसकी फुल फॉर्म देखनी, फुल फॉर्म क्या है, यही देखा geo stationary operational environmental satellite T. तो ये एक सैटेलाइट है जो वेदर जो है उसकी फोरकास्टिंग करने का काम करेगी और किसके द्वारा लॉन्च की गई, नासा के द्वारा लॉन्च की गई है। नेक्स्ट देखते हैं हम साइक्लोन असानी। साइक्लोन असानी बड़ा ही न्यूज़ में था पिछले साल, वो क्यों न्यूज़ में था, ठीक है, वो तो हम नहीं जानेंगे, बस हम यहाँ पे यही देखेंगे। हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि साइक्लोन असानी जो है, तो हम ये बोलेंगे कि श्रीलंका ने इसका नाम जो है वो रखा हुआ है असानी, ठीक है। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट आता है स्मृति वैन के बारे में। स्मृति वैन की अगर हम बात करें तो हम ये बोलेंगे आपको पता है कि गुजरात जो है वहाँ पे अर्थक्वेक आया था कच्छ रीजन, तो यहाँ पे कई सारे लोग जो लोगों ने अपनी जो जान दी थी। तो हम ये बोलेंगे प्राइम मिनिस्टर ने रिसेंटली जो ट्रिब्यूट दिया है, यही हम बोलेंगे स्मृति वैन जो है यहाँ पे ट्रिब्यूट दिया गया है, ठीक है। ये कहाँ पे डेवलप की गई है, ये स्मृति वैन को डेवलप किया गया है गुजरात यानी कि कच्छ रीजन में। तो यहाँ पे ही जो है प्राइम मिनिस्टर जी ने जो है मोदी जी ने यहाँ पे जो है वो ट्रिब्यूट दिया है, ठीक है, जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई थी यही गुजरात के उस अर्थक्वेक के टाइम पीरियड के दौरान, ठीक है। तो ये आप हल्का सा आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं इंडेक्सेस। अब इंडेक्स बहुत ज़्यादा हैं पूरे साल के, यहाँ पे कवर नहीं हो पाएंगे, अगर कवर करते हैं तो बड़ा एक लंबा वीडियो बन जाता है, एक घंटे में कवर नहीं होगा, तो इसलिए इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो जो है वो लेकर आऊँगा इंडेक्स का, तो आप ये हमारे साथ बने रहना। तो ये है कि इंडेक्स का आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगा, उसमें एक साल का जितना भी इंडेक्सेस होंगे वो सारे जो है वो कवर कर दिए जाएंगे विद द रैंकिंग के साथ। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आ गया पियाली बासक के बारे में। तो सामने एक चीज़ मैं थोड़ी स्पीड थोड़ी तेज़ कर रहा हूँ, आप लोगों को मेरे से थोड़ा मैनेज करना है, क्योंकि हमने एक घंटे में पूरे एक साल का करंट अफेयर जो है कवर करना है। अगर मैं नहीं स्पीड आइस तेज़ रखूंगा तो क्या होगा, एक घंटे में जो है करंट अफेयर जो है वो कवर नहीं हो पाएगा, वो फिर बियॉन्ड चल जाएगा एक घंटे से भी ऊपर, ठीक है। तो इसलिए आप लोगों ने क्या करना है, एक घंटे के साथ जो है मेरे साथ जो है अपनी स्पीड को भी जो है मैनेज करके रख करके चलना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम नेक्स्ट क्या। प्याली बासक की हम बात करें तो प्याली बासक जो है हम बोलेंगे कि इंडिया की पहली वुमेन बन जाती है, ठीक है। अभी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट जो है, माउंट एवरेस्ट को जो है ना क्लाइंब किया है, तो इंडिया की पहली वुमेन है जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को क्लाइंब किया विदाउट ऑक्सीजन सपोर्ट, तो इसलिए इनका नाम जो है वो इंपॉर्टेंट बन जाता है हमारे लिए जानना, तो ये भी आप हल्का सा याद रख सकते हो। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आ गया रामसर साइट्स के बारे में। तो रामसर साइट्स भी एक बहुत बड़ा टॉपिक बन जाता है, तो इसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो आएगी, उसमें आपको रामसर साइट्स जो है जितनी भी एक साल की वो सारी जो है वहाँ पे कवर कर दी जाएंगी, जो भी अपडेट्स हुए होंगे रामसर साइट्स में वो सारा आपको वहाँ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो ये भी आप इसके साथ भी जो है वो बने रहना, याद रखना, रामसर साइट पे आपकी सेपरेट वीडियो आएगी। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं गोट हेडेड योगिनी के बारे में। गोट हेडेड योगिनी की अगर हम बात करें, पहले तो उसकी पिक्चर देखो आप गूगल में, देखना ज़रूरी है। पिक्चर देखो, पिक्चर देख के फिर वापस यहाँ पे आओ। देखो यहाँ पे क्या बोला गया हुआ है, यहाँ पे यही बोला गया है कि हमें पता है एक आइडल है, ठीक है, एक मूर्ति आप बोल सकते हो, जिनको टेंथ सेंचुरी के टाइम पीरियड पे के दौरान पे अच्छी खासी फेमस हमारी डिस्कवर की गई थी। तो हम ये बोलेंगे इसको आ, इंडिया से इंग्लैंड लेकर गए थे, ठीक है, तो इंग्लैंड से अब इसको रिटर्न बैक वापस जो है इंडिया में लाया जा रहा है, इसको गोट हेडेड योगिनी को। तो इंग्लैंड से अब इंडिया में इसको रिटर्न बैक यानी कि बैक टू इंडिया लाया जा रहा है, तो इसलिए ये हमारे लिए गोट हेडेड योगिनी जो है ये आइडल जो है टेंथ सेंचुरी से बिलोंग करती है, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट बन जाती है। पहले इसकी पिक्चर भी एक देख लो आप, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं पोला वटा के बारे में। पोला वटा क्या है, एक फिश है, तो इंडियन वाटर्स में जनरली हमें देखने को मिलती है। तो उसको डिस्कवर रिसेंटली किसने किया हुआ है, C M F R I जो है इसने इसको डिस्कवर किया हुआ है, जिसकी फुल फॉर्म है सेंट्रल मेराइन यही फिशरीज रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही आपको पूछा जा सकता है कि पोला वट्टा क्या है। पोला वट्टा एक फिश है जो कि हमें इंडियन वाटर्स में देखने को मिली, जिसको डिस्कवर किसने किया, C M F R I ने डिस्कवर किया है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट देखने से पहले वही चीज़, अगर वीडियो आपको मेरी अच्छी लग रही है, आपको थोड़ा भी अगर बेनिफिट मिल रहा है मेरी वीडियो से, तो आप लोगों ने क्या करना है, वीडियो को ऊपर लाइक है उसको लाइक करो, साथ ही आपको छोटू सा वहाँ बटन दिखेगा सब्सक्राइब का, उसको सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन करो, और उसके बाद वीडियो को जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, क्योंकि हमें वीडियो को शेयर करना है, हमें जो पढ़ाई है उसको स्प्रेड करना है, अपने तक नहीं रखना चीज़ों को, लोगों को और आगे जो है वो स्टडी जो है पहुँचानी है हमें, ठीक है, एजुकेशन को और ज़्यादा स्प्रेड करना है। तो चलो चलो आओ वापस टॉपिक पे। नेक्स्ट देखते हैं U N C C D COP fifteen, United Nation Convention to Combat Desertification, ठीक है। डेजर्टिफिकेशन जो है इसके जो है हमें फाइट करनी है, तो कॉम्बैट यानी कि फाइट करनी है हमें डेजर्टिफिकेशन, तो इसके रिगार्डिंग हमने देखा कॉप फिफ्टीन की फिफ्टींथ मीटिंग हमें देखने, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो है उसकी फिफ्टींथ मीटिंग जो है वो हमें देखने को मिली। कहाँ पे देखने को मिली वो इंपॉर्टेंट बन जाता है, ये आइवरी कोस्ट में देखने को मिली। आइवरी कोस्ट में एक जगह पड़ती है जिस जगह का नाम क्या है, अबीदजान। तो अबीदजान नाम की एक जगह है आइवरी कोस्ट में, वहाँ पे जो मीटिंग जो है वो देखने को मिली है। और ये मीटिंग कब हुई है, नौ से बीस मई तक, इंपॉर्टेंट नहीं बट फिर भी आप एक बार देख लो इसे भी।
अच्छा नेक्स्ट लेते हैं माया माया अंगिलू के बारे में। तो माया अंगिलू की अगर हम बात करें तो ये हम बोलेंगे कि ये एक पर्सनैलिटी है जिनका हम बोलेंगे यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने कॉइन्स जो हैं, उनमें इनका जो है पिक्चर जो है वो देखने को मिली है। तो पहली ब्लैक वुमेन बन जाती है जो यूएस के कॉइन में जिनको हमें देखने को मिला है। तो ये भी हल्का सा इनका नाम भी आप याद रख सकती हो। नेक्स्ट देख लो फिलीपींस के बारे में। फिलीपीन हमारी रिसेंटली न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि अभी रिसेंटली हम बोलेंगे कि फिलीपीन ने जो है वो बैन लगा दिया कि चाइल्ड मैरिजेस वगैरह जो है वहाँ पे नहीं की जाएगी। तो इसलिए रिसेंटली चाइल्ड मैरिज पे बैन किस कंट्री ने लगाया है? फिलीपीन ने लगाया ये भी आप हल्का सा याद रख सकती हो। नेक्स्ट देखो चीफ मिनिस्टर और गवर्नर जितने भी हमारे अपॉइंट हुए हैं 2022 में तो इसके लिए एक सेपरेट वीडियो आएगी, वहाँ पे आपको सारे चीफ मिनिस्टर्स और गवर्नर जो भी होंगे वो सारे एक सेपरेट वीडियो में बता दिए जाएँगे। तो नेक्स्ट देख लेते हैं फिर फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट की बात करते हैं। फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट की अगर हम बात करें तो हम ये बोलेंगे कि इसको एनटीपीसी जो है एनटीपीसी की फुल फॉर्म क्या है, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताओ। तो एनटीपीसी जो है जो है इसने लॉन्च किया इंडिया का largest floating solar power plant जो है इसको आ, मतलब कि लॉन्च किया गया हुआ है। कहाँ पे किया गया? तेलंगाना में किया गया हुआ है। याद रखो हमारा इंडिया का largest floating solar power plant कहाँ पे लॉन्च किया गया हुआ है? तेलंगाना में किया गया। किसने लॉन्च किया है? एनटीपीसी ने लॉन्च किया है। क्या उसके बाद ये भी बोला गया इन नियर फ्यूचर आने वाले टाइम पे हमें एक और फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट जो है वो देखने को मिल सकता है और वो जो हमारा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट उसको कहाँ पे सेटअप किया जाएगा, उसको लॉन्च किया जाएगा मध्य प्रदेश में और वो बोला जा रहा है कि वो वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट होगा। मैंने क्या बोला? मैंने यही बोला कि हमारा इंडिया का सबसे largest floating solar power plant जो है वो स्टैब्लिश किया गया है एनटीपीसी के द्वारा। वो कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है? तेलंगाना में स्टैब्लिश किया गया हुआ है और आने वाले टाइम में इन नियर फ्यूचर हमें एक और फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट जो है वो स्टैब्लिश होता हुआ दिख सकता है। वो कहाँ पे स्टैब्लिश होगा? वो मध्य प्रदेश में स्टैब्लिश होगा। और ये बोला जा रहा है कि जब वो मध्य प्रदेश में स्टैब्लिश होगा तो फिर वो हमारा वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट बन जाएगा, ठीक है? तो ये आप हल्का सा इसका आइडिया रख सकती हो। नेक्स्ट देखो होमी भाभा कैंसर हॉस्पिटल के बारे में। तो होमी भाभा कैंसर हॉस्पिटल की अगर हम बात करें, इसकी इनॉग्रेशन की गई है। कहाँ पे? पंजाब में। पंजाब में कहाँ पे? मोहाली में। फिर हम नेक्स्ट देखते हैं अनंग तल लेक। तो अनंग तल लेक जो है बड़ी ही ज़्यादा न्यूज़ में थी। क्यों ये क्यों न्यूज़ में थी वो तो नहीं हम जा, यहाँ जानेंगे, हम ये देखेंगे कि लोकेटेड कहाँ पड़ती है, हमारे लिए जानना ज़रूरी हो जाता है। ये लोकेटेड है जी न्यू दिल्ली में, ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया जो है वो रख सकते हो। नेक्स्ट देखो इंडोनेशिया की बात करते हैं। इंडोनेशिया की अगर हम बात करें, इंडोनेशिया की जो पहले कैपिटल थी वो जकार्ता थी, अब नई कैपिटल इंडोनेशिया की बना दी गई है, उसका नाम क्या है? नुसांतरा। तो नुसांतरा जो है वो नई कैपिटल जो है इंडोनेशिया की बना दी गई है, ये भी आप हल्का सा याद रखो। नेक्स्ट देखते हैं खूब खुबसुगुल लेक। खुबसुगुल लेक की बात करें कहाँ पे लोकेटेड है, ये भी न्यूज़ में थी, तो ये लोकेटेड कहाँ पे? मंगोलिया में लोकेटेड है, तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रखो। नेक्स्ट देखते हैं शंघाई के बारे में। तो हम बोलेंगे कि यही देखा वर्ल्ड की सबसे लॉन्गेस्ट हमारी मेट्रो लाइन जो है वो ओपन की गई है। कहाँ पे की गई? शंघाई में की गई। तभी शंघाई जो है वो न्यूज़ में आ गया था कि वहाँ पे जो है वर्ल्ड की सबसे लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन जो है वो ओपन की गई है। नेक्स्ट देख लेते हैं।
आईएमएफ के बारे में, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की अगर हम बात करें तो हम यही बोलेंगे कि नए चीफ इकोनॉमिस्ट जो है वो अपॉइंट किए गए हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के। तो उनका नाम क्या नाम याद रखो, थोड़ा टिपिकल नाम है आ, अपने हिसाब से इसको पढ़ लो आप। ये देखो पायरे ओलीवायर गौरिंचस, ठीक है। तो ये नाम याद रख लो, वहाँ चार ऑप्शन होंगे, आपको स्ट्राइक कर ही जाएगा। हल्का सा आपको क्रैम करने की जरूरत नहीं है, हल्का सा एक बार देख लो इसे। तो इनको जो है वो as a new chief economist जो है वो अपॉइंट किया गया आईएमएफ का, तो ये नाम याद रखो। नेक्स्ट देखो USA surgeon, United States of America जो है उनके सर्जन जो है उनका नाम बड़ा ही ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा था। तो क्यों न्यूज़ में चल रहा था? उन्होंने हार्ट ट्रांसप्लांट किया था। तो पहली बार देखने को मिला कि पिग का हार्ट जो है वो ह्यूमन में डाला गया। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ट्रांसप्लांटेशन हमें देखने को मिली, जिसे पिग का हार्ट जो है उसकी ट्रांसप्लांटेशन की इनटू the human, तभी वो यूएसए सर्जन जो है उनका नाम जो है वो न्यूज़ में था। फिर हम बात करते हैं कि नेक्स्ट देखते हैं इथेनॉल प्लांट के बारे में। तो इंडिया का पहला इथेनॉल प्लांट जो है उसको सेटअप किया जा रहा है कहाँ पे? बिहार में। बिहार में कहाँ पे किया जा रहा है? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। तो ये भी नाम याद रखो कि इथेनॉल प्लांट हमारा इंडिया का पहला जो है वो सेटअप किया जा रहा है कहाँ पे? बिहार में। बिहार में कहाँ पे किया जा रहा है? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में किया जा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं बालिका पंचायत के बारे में। बालिका पंचायत किसकी बात करता है? हमें पता है कि एक्टिव पार्टिसिपेशन जो है गर्ल्स की पॉलिटिक्स में नहीं है। हम चाहते हैं कि गर्ल्स जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है एक्टिव पॉलिटी एक्टिव पार्टिसिपेशन जो है गर्ल्स की होनी चाहिए पॉलिटिक्स में। तो पॉलिटिक्स में भी हमें जो है वुमेन गर्ल्स वगैरह जो है वो देखने को मिलनी चाहिए। तो उसके लिए बालिका पंचायत जो है वो कॉन्स्टिट्यूट की गई। कहाँ पे बालिका पंचायत लगाई गई? हम ये बोलेंगे कि वो गुजरात में लगाई गई। गुजरात में कहाँ? पाँच विलेजेस आते हैं गुजरात के, वहाँ पे जो है ये बालिका पंचायत लगाया गया। इंडिया की पहली बालिका पंचायत है हम बोल सकते हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूट की गई है कहाँ पे? गुजरात में। गुजरात में कहाँ पे? गुजरात के वही पाँच विलेजेस में, जहाँ पे ये बात की गई कि वुमेन्स और गर्ल्स जो है उनकी पार्टिसिपेशन हमें नहीं देखने को मिल रही पॉलिटिक्स में, हमें वुमेन और गर्ल्स को भी पॉलिटिक्स में जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो इंक्लूड करना चाहिए, उनको भी जो है वो लाना चाहिए। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं शिंगिला बैक्टीरिया के बारे में। शिंगिला बैक्टीरिया जो है बड़ा ही ज़्यादा न्यूज़ में था। वो न्यूज़ में क्यों था? आ, हम ये बोलेंगे एक बैक्टीरिया ये न्यूज़ में इसलिए था, रिसेंटली एक बच्चे की जो है वो डेथ हुई है इस बैक्टीरिया से, ठीक है। तो बच्चा जो था वो केरला का था, तो उसकी डेथ हुई है, तो हम ये बोलेंगे तभी जाके ये न्यूज़ में आ गया था। तो हम ये बोलेंगे इस जनरली इफेक्ट क्या करता है, इंटेस्टाइन के ऊपर इफेक्ट करता है, ठीक है। तो ये भी हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया जो है रख सकते हो। नेक्स्ट देखो जमतारा की बात करते हैं। जमतारा की अगर हम बात करें, जमतारा क्या है? ये झारखंड की डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। तो पहली डिस्ट्रिक्ट बन जाती है हमारे पूरे इंडिया की, पूरे भारत की हमारी पहली डिस्ट्रिक्ट बन जाती है जहाँ पे आ, हर एक विलेजेस में जो है वो लाइब्रेरीज देखने को मिलेगी। मैंने क्या बोला? मैंने यही बोला कि जमातरा जो है वो झारखंड की डिस्ट्रिक्ट है और ये हमारी इंडिया की पहली डिस्ट्रिक्ट बन जाती है जहाँ जिस डिस्ट्रिक्ट के जितने भी विलेजेस हैं वहाँ सारी जगह जो है वो लाइब्रेरीज वगैरह जो है वो इस्टेब्लिश की गई है। तो ये भी आप हल्का सा जो है वो याद रख सकती हो। नेक्स्ट देखते हैं हमारा थर्टी फर्स्ट देख लेते हैं गगन के बारे में। तो हम ये बोलेंगे कि गगन क्या हमारा इंडिजीनियस नेविगेशन सिस्टम है। तो इंडिजीनियस नेविगेशन सिस्टम हमारे, हमने खुद इंडिया का ही अपना बनाया हुआ एक नेविगेशन सिस्टम है।
तो हम ये बोलेंगे इंडिगो जो है हमारी वो पहली एयरलाइन बन जाती है जो हमारा खुद का बनाया हुआ नेविगेशन सिस्टम जो है जिसका नाम है गगन, उसका जो है वो यूज़ करेगी। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रख सकते हो। तो अब नेक्स्ट चलने से पहले आपको वही चीज़, अगर वीडियो आपको मेरी थोड़ी सी भी अच्छी लग रही है तो आप लोगों ने क्या करना है, लाइक करना है वीडियो को, सब्सक्राइब करना है चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है। अच्छा जी, नेक्स्ट देख लेते हैं अवार्ड्स की बात कर लेते हैं। अवार्ड्स की अगर हम बात करें, इसकी भी एक सेपरेट वीडियो आपका आएगी, वहाँ पे सारे पूरे साल के जितने भी अवार्ड्स होंगे इंपॉर्टेंट हमारे, वहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँगा। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट, देखो नेट जीरो कार्बन एमिशन की बात करते हैं। नेट जीरो कार्बन एमिशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे यही बोला गया है कि रेलवेज़ जो है हमारी इंडियन रेलवेज़, उन्होंने प्लान किया है कि वो नेट जीरो कार्बन एमिशन जो है उसको अचीव कर लेंगे। कब तक? 2030 तक। तो ये भी आप हल्का सा आइडिया इसके बारे में भी रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं ड्रोन स्कूल की बात करते हैं। तो हम ये बोलेंगे इंडिया का पहला ड्रोन स्कूल जो है वो इसकी इनाग्रेशन की जा रही है। तो इंडिया का पहला ड्रोन स्कूल की इनाग्रेशन कहाँ पे की जा रही है? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में कहाँ पे? ग्वालियर में। तो ये भी आप हल्का सा आइडिया रखो इसके बारे में भी। नेक्स्ट देखते हैं का, कालिका माता टेंपल के बारे में। कालिका माता टेंपल की अगर हम बात करें, ये कहाँ पे लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। तो रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर जी जो है उन्होंने इनाग्रेशन की है कालिका माता टेंपल की और उसकी रीडेवलपमेंट की है, तभी जाके कालिका माता टेंपल जो है वो न्यूज़ में आ गया था। बस आपको यही पूछा जाएगा एग्जाम में कि कालिका माता टेंपल जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है, जहाँ पे रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर जी ने क्या किया है, रीडेवलपमेंट उस टेंपल की की है, उसकी इनाग्रेशन की है, तो वो लोकेटेड है जी गुजरात में लोकेटेड है। तो ये हल्का सा आइडिया रख सकती हो। नेक्स्ट देखो हंड्रेड परसेंट डिजिटल बसेस की बात करते हैं। तो मुझे मुंबई जो है हमारी इंडिया की पहली सिटी ऐसी बन जाती है जहाँ पे हंड्रेड परसेंट डिजिटल बसेस जो है वो देखने को मिली हैं। तो अब ये जो है वो याद रख सकते हो कि हंड्रेड परसेंट डिजिटल बसेस जो है वो कहाँ पे देखने को मिली हैं, वो हमारी मुंबई बन जाती है। मुंबई हमारी इंडिया की पहली सिटी ऐसी बन गई है। नेक्स्ट देखो फास्टर के बारे में, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Fast and secured transmission of electronic records, यानी कि एक किस्म का आप सॉफ्टवेयर बोल सकते हो उस फास्टर को। इसका काम ये है कि कोर्ट्स वगैरह जो भी अपने हाई, जितने भी हमारे जो कोर्ट्स जुडिशियल है, ठीक है, तो वहाँ पे जुडिशियल सिस्टम में जनरली देखने को मिलता है कई सारे हमारे ऑर्डर्स होते हैं, वो जो ऑर्डर्स होते हैं वो कितने सारे जो है वो पेंडिंग्स हैं। अब यहाँ पे यही है कि उन ऑर्डर्स को जो है हमें ट्रांसमिट करना है, ठीक है, तो उसकी ट्रांसमिशन जो है की जा सकती है एक कोर्ट से दूसरे कोर्ट में। तो वो जब कोर्ट में ट्रांसमिशन उन ऑर्डर्स की की जाएगी तो उसमें सिक्योरिटी बनी रहनी चाहिए, उसमें सेफ्टी बनी रहनी चाहिए और वो फास्ट मैनर में जो है वो ऑर्डर जो है वो ट्रांसमिट करे। तो इसलिए ये उसके लिए एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है जिसमें क्या होगा कि कोर्ट के जितने भी ऑर्डर्स हैं उनकी जो है वो ट्रांसमिशन की जाएगी और जो ट्रांसमिशन जो भी वो सिक्योर वे में होगी, सेफ्टी में होगी और वेरी फास्ट होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा वीरंगना लक्ष्मीबाई के बारे में। वीरंगना लक्ष्मीबाई की अगर हम बात करें तो आपको पता है कि झांसी रेलवे स्टेशन जो है उसका नाम जो है वो चेंज कर दिया गया है, उसका नाम अब वीरांगना लक्ष्मीबाई स्टेशन जो है वो रख दिया गया है। तो ये तभी वीरांगना लक्ष्मीबाई जो है वो न्यूज़ में आ गया हुआ है। तो वही चीज़ नेक्स्ट करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो क्या करना है आप लोगों ने, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को शेयर करना है और कमेंट में मुझे बताना है कि आपको समझ आ रहा है नहीं आ रहा है, ठीक है। तो चलिए आगे नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट हमारा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के बारे में। तो ये हमें पता है, ये अवार्ड जो है सिर्फ़ एक ही बंदे को जो है वो दिया जाता है। तो हम ये बोलेंगे इस बार किसको दिया गया है, टेबल टेनिस और स्पोर्ट्स में दिया जाता है ये अवार्ड्स। तो टेबल टेनिस की फ़ील्ड में इस बार अवार्ड दिया गया, किसको दिया गया है, यही नाम याद रखो, यही अचंता शरत कमल। तो इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं टेंपल 360 डिग्री वेबसाइट की बात करते हैं। तो टेंपल 360 डिग्री वेबसाइट की अगर हम बात करें तो हम यही बोलेंगे कि ये एक पोर्टल है जो कि लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ़ कल्चर के द्वारा। इस पोर्टल में क्या किया जाएगा, जो भी हमारे डिवोटीज़ हैं, ठीक है, जो आ, मतलब कि मतलब कि दर्शन वगैरह करना चाहते हैं टेम्पल्स की या फिर पिलग्रिमेज साइट्स की, तो अब उनको दर्शन जो ऑनलाइन प्रोवाइड किए जाएँगे इस पोर्टल के थ्रू। तो जितने भी भक्त होंगे वो ऑनलाइन दर्शन जो है उनको दे आ, मतलब कि प्रोवाइड किए जाएँगे, वो ऑनलाइन दर्शन जो है वो कर सकते हैं पिलग्रिमेज साइट्स की, टेम्पल्स की, ठीक है, कहीं पे भी बैठे कर सकते हैं, कहीं पे भी और कभी भी किसी टाइम पे भी। तो ये भी आप हल्का सा याद रख सकते हो, from any time and anywhere. अच्छा, नेक्स्ट देख लेते हैं असुरगढ़ फोर्ट की बात करते हैं। तो असुरगढ़ फोर्ट जो है न्यूज़ में आ गया था, ये कहाँ पे लोकेटेड है, उड़ीसा में। उड़ीसा में भी कहाँ लोकेटेड है, कालाहंडी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। तो ये भी हल्का सा आप इसके बारे में आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखो फाइव जी टेस्ट बेड की बात करते हैं। फाइव जी टेस्ट बेड की अगर हम बात करें तो हमें पता है कि हमारे इंडिया में कोई भी प्रोडक्ट जब भी बनाया जाता है तो उसको पहले क्या किया जाता है, उसकी टेस्टिंग की जाती है। तो टेस्टिंग करने के लिए हम कहाँ जाते थे, अब्रॉड जाते थे, ठीक है, इंडिया से बाहर उसकी टेस्टिंग करने जाते थे। अब यहाँ पे क्या है कि हमारे इंडिया में ही अपना खुद का फाइव जी टेस्ट बेड जो है वो हमने क्या किया हुआ है, एक सेटअप किया हुआ है, जहाँ पे वही होगा कि जो भी हमारे स्टार्टअप्स हैं, जो भी हमारे इंडस्ट्रीज है जिन्होंने कोई प्रोडक्ट वगैरह तैयार किया, अब उनको अब्रॉड में जाने की ज़रूरत नहीं है। अब हमारे इंडिया में ही फाइव जी टेस्ट बेड जो है यहाँ पे जाएँगे, यहाँ पे उसकी टेस्टिंग वगैरह जो है वो की जाएगी। जो पहले उनको अब्रॉड में जाना पड़ता था, अब उनको अब्रॉड में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मतलब हमने क्या कर दिया, जो डिपेंडेंसी हमारी बनी थी अब्रॉड के ऊपर, वो डिपेंडेंसी को हमने रिड्यूस कर दिया है और हम अपने प्रोडक्ट्स को हमारे इंडिया का ही जो फाइव जी टेस्ट बेड है यहीं पे प्रोडक्ट को लाया जाएगा और यहीं पे उसकी टेस्टिंग की जाएगी। तो अब ये हल्का सा याद वही लिखा हो, प्राइम मिनिस्टर ने जी ने इनॉग्रेट किया है इंडिया का पहला फाइव जी टेस्ट बेड, जहाँ पे क्या किया जाएगा, वही मैंने बोला कि जो भी स्टार्टअप्स होंगे वो अपने कोई प्रोडक्ट्स वगैरह तैयार कर रहे हैं, इंडस्ट्रीज कोई प्रोडक्ट वगैरह तैयार कर रही है, उसकी टेस्टिंग उन प्रोडक्ट की लोकली हमारे इंडिया में ही की जाएगी, वो अब्रॉड में जाने की जरूरत नहीं है। इससे क्या होगा कि हमारा जो अब्रॉड में जाने की जो डिपेंडेंसी बनी थी उसको हमने रिडक्शन कर दी। नेक्स्ट देखो मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन के बारे में बात करते हैं। तो इंडिया की पहली ऐसी वैन बन जाती है जो कि लॉन्च की गई है के वी के वी आई सी के द्वारा। तो इसको लॉन्च कहाँ किया गया हुआ है, ये देखो नाम याद रखो, सिरोरा विलेज ऑफ गाजियाबाद, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। तो उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में, गाजियाबाद में भी कहाँ पे सिरोरा नाम का विलेज है, वहाँ पे मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन जो है इसको लॉन्च किया गया है किसके द्वारा, के वी आई सी के द्वारा। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं दरवाज़ा गैस क्रेटर की बात करते हैं। दरवाज़ा गैस क्रेटर जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, तुर्कमेनिस्तान में लोकेटेड है। इसकी एक इसकी एक पिक्चर आप ना गूगल में देख लो, ठीक है, थोड़ा आइडिया आपको मिल जाता है कि ये दिखने में जो है वो कैसा है, इसकी पिक देख लो आप। अच्छा नेक्स्ट देखते हैं।
नेशनल एयर स्पोर्ट पॉलिसी की बात करते हैं। यहाँ पे स्पोर्ट्स की बात नहीं की जा रही, एयर स्पोर्ट की बात की जा रही है, तो इस पर ध्यान देना, एयर स्पोर्ट्स। तो हम ये बोलेंगे कि यहाँ पे इन, यहाँ पे जो है यही नेशनल एयर स्पोर्ट पॉलिसी जो है वो लाने की बात की है। तो ये इसके लिए कौन ला रही है? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन जो है उसने एक पॉलिसी जो है वो बना, बनाई है, जिसका बनाई है एयर स्पोर्ट्स के ऊपर। तो हम बोलेंगे कि इंडिया जो है वो हम बोलेंगे कि यही टॉप एयर स्पोर्ट नेशन बन जाता है जब ये पॉलिसी लेकर आया है। तो ये 2030 में इसकी पॉलिसी जो है वो आपको देखने को जो है वो मिल सकती है। तो ये भी हल्का सा इसके बारे में आइडिया रखो, बस यही आपको पूछा जा सकता है कि ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, ये आपको हल्का सा याद रखना है इसके बारे में। नेक्स्ट देखो लिविंग रूट ब्रिज की बात करते हैं। लिविंग रूट ब्रिज की हम बात करें, ये कहाँ पे लोकेटेड है? मेघालय में है। इसको रिसेंटली यूनेस्को हेरिटेज टैग जो है वो मिल गया है, तभी ये न्यूज़ में आ गया है लिविंग रूट ब्रिज। नेक्स्ट देखते हैं ग्राफीन इनोवेशन सेंटर। तो ग्राफीन इनोवेशन सेंटर जो है इंडिया जो है, इंडिया का पहला ऐसा सेंटर जो है वो खोला गया है, कहाँ पे? केरला में खोला गया है। ये भी आप हल्का सा आइडिया रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं स्काउ की बात करते हैं। स्काउ की अगर हम बात करें, इसकी फुल फॉर्म क्या है? स्क्वायर किलोमीटर एरे ऑब्जर्वेटरी। तो हम ये बोलेंगे इसको बनाया गया है कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में बनाया गया है और साउथ अफ्रीका में बनाया गया हुआ है। ये हम बोलेंगे कि है क्या वैसे स्क्वायर किलोमीटर एरे ऑब्जर्वेटरी है क्या? लार्जेस्ट एक टेलीस्कोप है, रेडियो टेलीस्कोप है। तो इसका इंडिया भी पार्टिसिपेटिंग मेंबर है। मैंने क्या बोला? मैंने यही बोला स्काउ क्या है, हम बोलेंगे कि एक लार्जेस्ट रेडियो टेलीस्कोप है जो कि ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका में इसको बनाया गया है और इंडिया भी इसका जो है पार्टिसिपेटिंग मेंबर है स्काउ का। तो हल्का सा ये भी इसके बारे में आइडिया रखो। नेक्स्ट आ गया ऑपरेशन गंगा। तो आपको पता है रशिया और यूक्रेन की वॉर चली थी, उसमें हमारे इंडिया के जो स्टूडेंट्स थे वो यूक्रेन में जो है वो मतलब कि वहाँ पे उनको मैं वहाँ से वहाँ से उनको इवैक्यूएट करना था, वहाँ से उनको यहाँ पे इंडिया में लेकर आना था। तो उसके लिए ऑपरेशन गंगा जो है वो चलाया गया था। इंडियन स्टूडेंट्स को जो है वो यूक्रेन से जो है इंडिया में जो है वो लाया गया था, इवैक्यूएट करवाया गया था यूक्रेन से। कितने? फिफ्टीन थाउजेंड, यही देखा फिफ्टीन थाउजेंड इंडियन जो बच्चे थे उनको जो है वो लाया गया था। ये हल्का सा आइडिया रखो ऑपरेशन गंगा किससे डील करता है। नेक्स्ट देखो मेड इन अफ्रीका सैटेलाइट। तो मेड इन अफ्रीका जो है ये सैटेलाइट जो है इसको रिसेंटली लॉन्च किया है किसने? अफ्रीका तो आपको पता है कितना बड़ा कॉन्टिनेंट है, उसके अंदर एक कंट्री पड़ती है ये वाली, ठीक है, साउथ अफ्रीका। तो उनके साउथ अफ्रीका ने जो है ये मेड इन अफ्रीका सैटेलाइट जो है जिसको लॉन्च किया है। तो हल्का सा ये भी है, इसके बारे में आइडिया रखो। नेक्स्ट देखो world employment and social outlook trend की बात करते हैं। तो उसको पब्लिश कौन करता है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ जो है इसको जो है वो पब्लिश करता है। नेक्स्ट देखो फोर जी नेटवर्क की बात करते हैं। तो हम बोलेंगे नासा जो है वो सेटअप करेगा फोर जी नेटवर्क कहाँ पे? मून में सेटअप किया जाएगा नासा के द्वारा। तो नासा हमारी पहली स्पेस एजेंसी बन जाती है जो कि फोर जी नेटवर्क जो है वो इस्टेब्लिश कर रहा है कहाँ पे? मून पे। अच्छा नेक्स्ट देख लेते हैं यूपीआई की बात करते हैं। तो नेपाल जो है वो पहली कंट्री बन जाती है जो हम बोलेंगे कि डिप्लॉय कर रही है हम यही इंडिया का यूपीआई पोर्टल। तो इसलिए नेपाल का नाम याद रखो। बाकी वही वीडियो अच्छी लगी लाइक करो, शेयर करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो चैनल को, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दो।
अच्छा, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट आगे पर्वतमाला स्कीम की बात करते हैं। पर्वतमाला स्कीम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमने यही देखा है ministry of road transport and highway जो है उसके अंदर ये स्कीम आती है M O R T H. तो ministry of road transport and highway के अंदर ये स्कीम आती है जिसमें क्या किया जाएगा, रोपवे प्रोजेक्ट्स वगैरह, एट रोपवे प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाए जाएंगे, जिसमें रोप की लेंथ कितनी होगी, सिक्सटी किलोमीटर की लेंथ होगी। दो हज़ार बाईस तेईस में ऑपरेशन होते हुए हमें देखने को मिल सकते हैं। ये आपको पता है बजट में भी इसके बारे में जो है वो जिक्र किया गया था पिछले साल, तो आप ये भी इसके बारे में याद रख सकते हैं। पर्वतमाला स्कीम जो है वो किससे रिलेटेड है, रोप वे प्रोजेक्ट की बात की गई जो कि आठ रोप वे प्रोजेक्ट जो है वो स्टैब्लिश किए जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं नॉर्ड स्ट्रीम टू की बात करते हैं। नॉर्ड स्ट्रीम टू की अगर हम बात करें, ये एक किस्म की बोलेंगे कि एक गैस पाइपलाइन जो है वो बिछाई जाएगी रशिया से जर्मनी, मतलब रशिया से जर्मनी को जो है वो गैस की सप्लाई की जाएगी, और जब रशिया से जर्मनी को गैस की सप्लाई की, गैस की सप्लाई की जाएगी तो बाल्टिक सी से जो है वो आ, मतलब कि सप्लाई होती हुई जाएगी। तो अब ये देख सकते हो कि गैस पाइपलाइन जो बिछाने की बात की गई है जो कि ट्वेल्व हंड्रेड किलोमीटर लॉन्ग होगी, जो कि रशिया से जर्मनी को जो है वो गैस की सप्लाई करने की बात की गई है। नेक्स्ट देखते हैं यही डेविंसी मिशन की बात करते हैं। डेविंसी मिशन पहले फुल फॉर्म देख लो, deep atmosphere Venus investigation of noble gases chemistry and image imaging mission. तो नाम से ही पता चल रहा है कि वीनस को स्टडी करने के लिए है, ये नासा का मिशन है। तो नासा का मिशन है जो कि दो हज़ार उनतीस में इसको लॉन्च किया जाएगा, जिसमें यही है कि हमारा जो वीनस है वहाँ पे वीनस प्लेनेट पे हार्श एटमॉस्फेयर है, उसको एक्सप्लोर करना, उसको स्टडी करना है। तो उसके बारे में स्टडी करके इन्फॉर्मेशन जो है वो गैदर करनी है, फिर उस पर हम देखेंगे कि वहाँ पे हार्श एटमॉस्फेयर है उसके बारे में जानने की बात की गई है इस मिशन में की देखा जाएगा। तो ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया रखो। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट आ गया prime minister and president of different nations. तो ये भी हम वही चीज़, इसी एक सेपरेट वीडियो आएगी, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के डिफरेंट डिफरेंट प्राइम मिनिस्टर्स और प्रेसिडेंट जो हैं वो हमारे इलेक्ट हुए हैं, तो उसकी भी एक सेपरेट आपको जो है वीडियो मिल जाएगी, ये भी एक सेपरेट वीडियो आएगी, तो उस वीडियो में ये कवर कर लेंगे। नेक्स्ट देखते हैं अनंत टेक। अनंत टेक जो बड़ा ज़्यादा न्यूज़ में था, वो अनंत टेक जो है वो न्यूज़ में क्यों था, आपको पता है इंडिया जो है पहला प्राइवेट स्पेसक्राफ्ट जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी जो है उसको लॉन्च किया इंडिया ने अपना। तो वो कहाँ पे लॉन्च किया, बेंगलुरु में। किसके द्वारा इसको मतलब कि मतलब किया गया, बनाया गया स्पेसक्राफ्ट, यही spacecraft manufacturing facility Anant tech के द्वारा बनाया गया। तो ये भी हल्का सा आप जो है वो याद रख सकते हो। नेक्स्ट देखो इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की बात करते हैं, I L M T की बात करते हैं। तो इंडिया का पहला बन जाता है और एशिया का लार्जेस्ट बन जाता है। तो अब ये देख सकते हो इंडिया का पहला और एशिया का सबसे लार्जेस्ट। तो इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप जो है उसको सेटअप किया गया है कहाँ पे, उत्तराखंड में। उत्तराखंड में कहाँ पे, नैनीताल में किया गया है। नैनीताल में वही देवस्थल ऑब्जर्वेटरी है, वहाँ पे टेलीस्कोप जो है इसको हम बोलेंगे सेटअप किया गया है। तो ये इसका नाम से पता चल रहा है कि यहाँ पे देखो ये क्या लिखा हुआ है, लिक्विड। लिक्विड मतलब कि इसमें मरकरी वगैरह जो है उसका यूज़ किया गया है टेलीस्कोप के अंदर, Liquid thin layer of mercury तो ये आपको इसके टेलीस्कोप के अंदर देखने को मिलेगा, इसका काम क्या होगा? यही एस्टेरॉइड्स को स्टडी करना, स्पेस डेब्रीज को, सुपरनोवा को, सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स को। मैंने क्या बताया? मैंने यही बोला कि ये जो हमारा टेलीस्कोप है, इसको सेटअप किया गया है कहाँ पे? उत्तराखंड में। उत्तराखंड में कहाँ पे? नैनीताल में। नैनीताल में ही हम बोलेंगे ऑब्जर्वेटरी, देवस्थल ऑब्जर्वेटरी, वहाँ पे इसको सेटअप किया गया जिसका काम यही होगा कि एस्टेरॉयड, स्पेस डेब्रीज, सुपरनोवा और सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स जो उनको स्टडी करने का ये काम करेगा, उनको ऑब्जर्व करेगा। और इसके अंदर जो है वो मरकरी जो है वो फिल किया हुआ है, ठीक है, मरकरी से जो है वो बना हुआ है, तो इसका नाम तभी हम बोलेंगे कि यहाँ पे लिक्विड इसके नाम में तभी आ रहा है, ठीक है। तो ये आप हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकते हो। तो इंडिया का पहला बन जाता है और एशिया का ये लार्जेस्ट हमारा टेलीस्कोप बन जाता है। नेक्स्ट देखो शुक्रयान मिशन। तो शुक्रयान मिशन जो है ये आपको पता चल रहा है किससे है, ये वीनस से रिलेटेड है। तो ये वीनस का मिशन है जो कि लॉन्च किया जाएगा इसरो के द्वारा 2031 में, जिसमें वही चीज़ मैंने आपको बोली कि क्या किया जाएगा, स्टडी किया जाएगा जो एटमॉस्फेयर है वीनस प्लेनेट का और सरफेस जो वीनस है उसको जो है वो स्टडी किया जाएगा। Next W H O G C T M की बात करते हैं। W H O G C T M की अगर हम बात करें, फुल फॉर्म क्या है, यही global centre for traditional medicine. तो यही देखा इसकी फुल फॉर्म में ये, ये बोला जा रहा है कि हमारा ये, हम बोलेंगे पूरे वर्ल्ड का पहला ऐसा सेंटर बन जाता है जो कि आयुर्वेद के ऊपर है, जिसको सेटअप किया जा रहा है कहाँ पे, जामनगर यानी कि गुजरात में इसको सेटअप किया जा रहा है W H O G C T M को। तो ये इस्टेब्लिश किस मिनिस्ट्री के अंडर किया जा रहा है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर इसको स्टैब्लिश किया जा रहा है। और ये वही चीज़ मैंने बोली, इंडिया का पहला या फिर हम बोले पूरे वर्ल्ड का पहला हमारा बन जाता है, या फिर एक अकलौता यही हमारा सेंटर है जो कि आयुर्वेद के ऊपर जो है पूरे वर्ल्ड का जो सेटअप कहाँ किया गया, इंडिया में किया गया। इंडिया में कहाँ पे, गुजरात में यानी कि जामनगर में। तो आगे देखते हैं, आगे देखने वाला वही चीज़, अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है क्या करो, लाइक करो, शेयर करो वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर हम बात करते हैं, यही देखा शिंकुला पास की बात करते हैं। शिंकुला पास की अगर हम बात करें, ये पास जो है ये हिमाचल प्रदेश में तो हमें जाना जाता है। तो शिंकुला पास जो है ये क्या करता है, कनेक्ट करता है हिमाचल प्रदेश को लद्दाख के साथ। तो हम ये रिसेंटली बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया है, ये बोलेंगे कंस्ट्रक्ट करने जा रही है। तो एक टनल बनाया जाएगा इसी पास के ऊपर, जिससे कि लोगों की कनेक्टिविटी जो है वो इम्प्रूव हो जाएगी, बेटर कनेक्टिविटी हो जाएगी। तो जल्दी से जल्दी जो है वो एक लोकेशन दूसरे लोकेशन में जाया जा सकता है। तो अब ये बोल सकते हैं बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है इसको कंस्ट्रक्ट कर रही है, तो ये वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट टनल बन जाएगा जो हमारा शिंकुला पास में बनाया जाएगा। मैंने क्या बोला, मैंने यही बोला शिंकुला पास जो है वो हिमाचल प्रदेश का है। ये क्या करता है, कनेक्ट करता है हम हिमाचल प्रदेश को लद्दाख के साथ। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने जो है वो क्या करने जा रही है, वो यहाँ पे शिंकुला पास में एक टनल बना रही है। तो वो जो टनल होगा वो हमारा वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट टनल बनाया जाएगा इस शिंकुला पास में। अगर टनल बना दिया जाता है, इससे क्या होगा कि हमारी जो कनेक्टिविटी थी, कनेक्टिविटी और बेटर हो जाएगी और इम्प्रूव होती हुई दिखेगी। एक लोकेशन दूसरी लोकेशन को बड़ी ही क्विकली हम एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट एक स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल कॉम्प्लेक्स, ये बड़ा ज़्यादा न्यूज़ में था। वो क्यों? क्योंकि हम ये बोलेंगे कि इंडिया जो है, इंडिया जो है पहला पोर्टेबल यही solar rooftop solar system, rooftop system जो है, ठीक है, वो इसकी इनाग्रेशन कर रहा है। कहाँ पे? गुजरात में। गुजरात में कहाँ पे? गांधीनगर में। तो इसलिए ये न्यूज़ में था कि यही हमारा स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल कॉम्प्लेक्स है, जो कहाँ पे है जी, गुजरात गांधीनगर में है। यहाँ पे इसी के ही हम बोलेंगे रूफ टॉप के ऊपर जो है solar roof top solar system जो है, जो भी ये जो है वो लगाया जा रहा है, इनॉग्रेशन की जा रही है। तो इंडिया का पहला हमारा बन जाता है, ठीक है। तो ये पढ़ सकते हो आप, तभी ये जो है हमारा वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा युविका के बारे में। तो युविका की अगर हम बात करें, अब इसकी फुल फॉर्म क्या है, देखो फुल फॉर्म देखो इसकी। युविका है युवा विज्ञानी कार्यक्रम। तो युवा विज्ञानी कार्यक्रम ये इसकी जो है फुल फॉर्म है। तो हम बोलेंगे इसको हम एक और नाम से जानते हैं, यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम। ओके, तो यहाँ पे मैंने क्या बोला आपको, मैंने बोला युविका की फुल फॉर्म क्या है, ये आपको मैंने बता दी, और उसको हम यंग साइंटिस्ट प्रोग्राम के नाम से भी जानते हैं। तो अब यहाँ पे क्या किया जाए, किया गया, हम देखते हैं कि हमारे जो बच्चे हैं उनको मतलब कि साइंस की फील्ड में उनको जो है वो नॉलेज वगैरह दी जाए, उनको जो है वो ज्ञान वगैरह दिया जाए साइंस की फील्ड में, ताकि वो लोग जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी की फील्ड में वो आगे बढ़कर आए। ठीक है, तो यहाँ पे इसको ऑर्गेनाइज किसने किया, युविका को इसरो ने ऑर्गेनाइज किया है, जिसमें हमारे जो बच्चे हैं उनको एक बेसिक नॉलेज प्रोवाइड की जाएगी स्पेस टेक के बारे में, स्पेस एप्लीकेशन के बारे में, स्पेस साइंस के बारे में, जिससे कि वो आगे इन फ्यूचर साइंस की फील्ड में जो है वो एक अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन दें और हमारे देश का नाम भी रोशन करें। अच्छा, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट देखते हैं नागालैंड असेंबली के बारे में। तो नागालैंड असेंबली जो हमारी इंडिया की पहली असेंबली ऐसी बन जाती है जो कि हम बोलेंगे एक पेपरलेस असेंबली बन गई हमारी इंडिया की। तो इंडिया में भी पेपरलेस असेंबली नहीं है, तो पहली कौन सी बन रही है हमारी, वो नागालैंड असेंबली बन रही है हमारी इंडिया की। तो अब ये भी आप हल्का सा इसके बारे में भी आइडिया जो है वो रख सकते हो। नेक्स्ट देखते हैं परम गंगा के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि एक पेटा स्केल सुपर कंप्यूटर है जो कि हमारे इंडिया में जो है बनाया गया, जिसका नाम क्या है, परम गंगा। तो इसको भी रिसेंटली इंस्टॉल किया गया है कहाँ पे, उत्तराखंड में। उत्तराखंड की जो आईआईटी रुड़की है, तो हम बोलेंगे यहाँ पे जो है इंस्टॉल किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा बेस्ट मार्चिंग कंटिजेंट्स के बारे में। आपको पता भी ट्वेंटी सिक्स जनवरी हुई, वहाँ पे हम आ, हमारी कई सारे टर्बलेक्स या झांकियाँ, ये झांकियाँ की स्पेलिंग गलत हो गई तो उसके लिए सॉरी, तो आप ये स्पेलिंग ठीक कर लेना अपने नोट्स में। तो हम ये बोलेंगे जो ट्वेंटी सिक्स जनवरी हुआ वहाँ पे हमें पता कई सारी झांकियाँ वगैरह जो है वो निकाली गई। तो अब सबसे बेस्ट झांकी जो है वो किसकी, मैंने आपको अगर आपने मेरा देखा होगा करंट affairJan का, जो मैंने आपको बोला था वन शॉट में मैंने आपको करवाया था, ठीक है, अगर आपने वो मेरा देखा होगा तो आपको मैंने वहाँ पे पूरा डिटेल में ट्वेंटी सिक्स जनवरी के बारे में पूरा बताया था। तो और बाकी मैंने आपको जो जैन का जो मैंने डिटेल एनालिसिस करंट अफेयर का किया, वहाँ पे भी मैंने आपको बहुत ही ज़्यादा डिटेल में एक सेपरेट टॉपिक करके करवाया था। ठीक है, तो यहाँ पे यही चीज़ बोली गई है कि यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स जनवरी जो है, यहाँ पे हमें कई सारी जो है वो झांकियाँ देखने को मिली, और सबसे बेस्ट झांकी जो है वो किसकी झांकी बोली गई, वो उत्तराखंड की झांकी बोली गई। तो हम ये बोल सकते हैं कि उत्तराखंड की झांकी जो है वो हमारी सबसे बेस्ट झांकी है, उसका उसको खिताब दिया गया। तो अब ये हल्का सा इसके बारे में आइडिया रख सकती हो। और वो आप लोगों के लिए बन जाता है क्वेश्चन। वो क्वेश्चन क्या है, तो यही है कि अगर आपने मेरी यूँ ही ट्वेंटी सिक्स जैन की अगर वीडियो देखी है तो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तो यहाँ पे भी आपका क्वेश्चन ये है कि आप मुझे ये बताओ कि ट्वेंटी सिक्स जैन में चीफ गेस्ट हमने बुलाए थे इजिप्ट से, तो उनका नाम क्या है जिनको हमने यहाँ पे बुलाया था, मुझे आप कमेंट में इसका आंसर करके बताओगे, ठीक है। तो नेक्स्ट देख लो पीटी उषा। पीटी उषा जी जो है उनका नाम जो है बड़ा ज़्यादा न्यूज़ में था, वो क्यों? क्योंकि हम ये बोलेंगे Indian Olympic Association IOA, Indian Olympic Association के जो है वो प्रेसिडेंट जो है वो चुने गए हैं और उसमें से हमारी इंडिया की वुमेन का ही नाम निकल कर आया है जिनका नाम है पीटी उषा। तो हम बोलेंगे कि हमारी पहली इंडिया की वुमेन एज ए प्रेसिडेंट के तौर पे बनाई गई है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की, तभी ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देख लेते हैं भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी इनिशिएटिव की बात करते हैं। तो भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी इनिशिएटिव की अगर हम बात करें, ये इनिशिएटिव किसके लिए जनरली ये बोला जा रहा है कि ये, ये इस इनिशिएटिव को प्रमोट किया गया इसलिए ताकि इनिशिएटिव किसकी बात कर रहा है कि एक ऐप जो है उसको प्रमोट करने की बात कर रहा है कि ऐप बनाया जाएगा जिसका नाम है भाषा संगम मोबाइल ऐप। ये ऐप बनाया जाएगा और इस ऐप में जो है वो 22 जो हमारी शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस होती हैं जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में जो है वो मेंशन की गई हैं, वो 22 शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस जो है वो अगर किसी ने सीखनी है तो वो यहाँ पे जो है इस ऐप में जाके जो है 22 शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस जो है उसके बारे में जो है वो सीख सकता है। और जब वो सीख लेगा उसको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा और वो सर्टिफिकेट वो बंदा क्या करेगा, वो सेल्फी लेके उस सर्टिफिकेट के उसको अपलोड करेगा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे। तो तभी इसका नाम क्या बना, देखो भाषा सर्टिफिकेट सेल्फी इनिशिएटिव, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि इस ऐप को जो है वो डेवलप किसके द्वारा किया गया है, इस ऐप को डेवलप किया गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा इस ऐप को डेवलप किया गया है with the help of my government India, my government dot India. तो आप ये याद रख सकते, याद रख सकते हो माई गोव डॉट इंडिया जो है इसकी हेल्प से जो हम बोलेंगे ये इसको डेवलप किया गया है। इसका हल्का सा आप इसके बारे में भी आइडिया रखो। नेक्स्ट देखो C T M pilot plant की बात करते हैं, कोल टू मिथेनॉल। तो मतलब कोल से मिथेनॉल में जो है वो कन्वर्ट किया जाएगा। तो अब देख लो ये प्लांट जो हमारा इंडिया का पहला ऐसा प्लांट प्लांट बन जाता है जिसको सेटअप किया जाएगा कहाँ पे, हैदराबाद में। तो ये देख सकते हो इसको बनाया किसके द्वारा गया है, बेल के द्वारा, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के द्वारा इसको बनाया गया है, तभी ये न्यूज में आ गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं गोवर्धन प्लांट के बारे में। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेशन की है इस प्लांट की, कहाँ पे की गई है, मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में कहाँ पे की गई है, इंदौर में की गई है। तो ये भी याद रख सकते हैं कि गोवर्धन प्लांट जो है इसकी इनॉग्रेशन की गई है प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा, कहाँ पे, मध्य प्रदेश में, यानी कि इंदौर में। अच्छा जी, नेक्स्ट देखो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी सेशन की बात करते हैं। तो हम ये बोलेंगे internet international Olympic committee session जो है हमारा 2023 का, इसको इंडिया इस बार होस्ट कर रहा है। इंडिया में कहाँ पे होस्ट किया जा रहा है, मुंबई में होस्ट किया जा रहा है, तभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट देखो waste to wealth creation programme की बात की गई है। इसमें यही होगा कि जो हमारी वुमेन्स हैं वो क्या करेंगी, यही फिश स्केल जो है इनका, इनके यूज से वो क्या करेंगी, ऑर्नामेंट्स बनाएंगी, इनसे वो शो पीसीस बनाएंगी। तो इस प्रोग्राम में वुमेन यही काम करेंगे कि फिश स्केल जो है इनसे ऑर्नामेंट्स बनाए जाएंगे, शो पीसीस बनाए जाएंगे, और इसको लॉन्च किसने किया है? इसको सिडबी ने लॉन्च किया है। और कहाँ पे लॉन्च किया गया है? वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में कहाँ पे? सुंदरबन में। नेक्स्ट देख लेते हैं। जिन्ना टावर की बात करते हैं। जिन्ना टावर बड़ा ही ज़्यादा न्यूज़ में था। ये जिन्ना टावर जो है वो कहाँ पे लोकेटेड है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में कहाँ पे? गुंटूर डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे लोकेटेड है। तो ये जिन्ना टावर जो है इसको ट्राई कलर से पूरा डेकोरेट किया गया था, तभी ये न्यूज़ में आ गया था। हमारा इंडियन फ्लैग जो है उससे इसको डेकोरेट पूरे टावर को जो है वो किया गया था। वन टू थ्री, ये पहला कलर इंडिया का फ्लैग का, दूसरा कलर, ये तीसरा कलर, यही सैफरन वाइट ग्रीन। तो ये तीनों कलर से जो है इसको हमने पेंटेड किया था, तभी ये जो है वो जो जिन्ना टावर जो है वो न्यूज़ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं, बायोमास बेस्ड हाइड्रोजन प्लांट की बात करते हैं। तो इंडिया ने पहला बायोमास बेस्ड हाइड्रोजन प्लांट को जो है वो सेटअप किया है कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। फिर नेक्स्ट देखते हैं, एक आपकी वीडियो आएगी सेपरेट ब्रांड एम्बेसडर्स के बारे में। यहाँ पे मैं कवर नहीं करूँगा, सेपरेट एक वीडियो आएगी जहाँ उसमें जितने एक साल के ब्रांड एम्बेसडर्स होंगे हम सारे वहाँ पे ही डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। अच्छा जी, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट आता है आपका Q S world university ranking. तो आपके लिए क्वेश्चन है, पहले क्यू एस की फुल फॉर्म मुझे बताओ, कमेंट में बताओ इसका क्या आंसर है, ठीक है। क्यू एस की फुल फॉर्म बताओ मुझे। अब यहाँ पे रैंकिंग दी जाती है यूनिवर्सिटी को पूरे वर्ल्ड की, तो फर्स्ट रैंक इसको दिया यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की यूनिवर्सिटी को दिया गया एम I T university. तो ये इसको सबसे पहला रैंक दिया गया। और इंडिया का पहला रैंक किसको मिला है? ऐसे रैंक तो total one one hundred fifty fifth one fifty five rank है, लेकिन इंडिया की पहली यूनिवर्सिटी बन जाती है जिसको अभी तक पहला जो है इसमें द, मतलब कि लाया गया है, तो मतलब आई I C Bengaluru है। तो आई I C Bengaluru जो है हमारी वो इंडिया की पहली बन जाती है जिसको इस रैंकिंग में जो है वो दर्जा दिया गया हुआ है। लेकिन अगर हम ओवरऑल देखें तो वो वन फिफ्टी फाइव रैंक आ रहा है हमारे पूरे वर्ल्ड की यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है। नेक्स्ट देखो, फिशिंग कैट सेंसस की बात करते हैं। तो हमारा वर्ल्ड का पहली बार ऐसा फिश कैट सेंसस जो है वो देखने को मिला। कहाँ पे करवाया गया? उड़ीसा में। उड़ीसा में कहाँ पे करवाया गया? चिल्का लेक में करवाया गया। ये भी आइडिया रखो इसके बारे में भी। ब्लू ड्यूक की बात करते हैं, ये एक बटरफ्लाई की स्पीशीज है, तो इसको स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर कर दिया गया है सिक्किम की, तो ये भी हल्का सा आइडिया रखो। नेक्स्ट देखो आरबीआई की बात करते हैं, तो आरबीआई ने दो इनिशिएटिव जो है वो अपने लाए हैं, एक है डीजी साथी, दूसरा है यूपीआई वन टू थ्री पे। अच्छा, डीजी साथी, डीजी साथी जो है उसमें क्या किया जाएगा, यही है कि आप डिजिटल पेमेंट करते हो, अब डिजिटल पेमेंट करके आपको इंक्वायरी वगैरह कुछ आपने करनी है तो आप ये इसके थ्रू जो है वो इंक्वायरी वगैरह जो है वो कर सकते हो। फिर बात करें दूसरा U P I one two three पे, अब जनरली यूपीआई की सर्विसेज जिसको भी लेनी होती है तो ऑब्वियसली बात है उसको एक स्मार्टफोन होना चाहिए, एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए, तभी जाके वो यूपीआई की फैसिलिटीज उसको दी जाएंगी। लेकिन अब यह है कि कुछ लोगों के पास जो बेसिक फ़ोन होता है उनके पास जो है एंड्रॉयड ये फ़ोन नहीं होते, स्मार्टफोन नहीं होते, अब वो बेसिक फ़ोन के थ्रू भी जो है वो यूपीआई की फैसिलिटीज़ जो है उनको ये प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। तो इसलिए U P I one two three पे उन्हीं लोगों के लिए जिनके पास बेसिक फ़ोन है, तो वो उन बेसिक फ़ोन के थ्रू भी जो है ये सर्विसेज जो यूपीआई की है उनको प्रोवाइड की जाएगी। बेशक उनके पास स्मार्टफोन नहीं है, उनके फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, फिर भी जो है ये सर्विसेज उनको जो है प्रोवाइड की जाएगी। तो तभी ये न्यूज़ में आ गया।
नेक्स्ट देखते हैं जीवा प्रोग्राम की बात करते हैं। जीवा प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो हम यही बोलेंगे कि ये प्रोग्राम है जो कि प्रमोट करता है नेचुरल फ़ार्मिंग को। तो इसको लॉन्च किसने किया? नाबार्ड ने किया है, ठीक है। तो इसका भी हल्का सा याद रखो कि नेचुरल फ़ार्मिंग जो है उसको ही प्रमोट करता है जीवा प्रोग्राम, उसको लॉन्च किसने किया? नाबार्ड ने किया है। और अब आप लोगों के लिए वही चीज़, और वीडियो अच्छी लग रही है तो उसको लाइक कर दो वीडियो को, वीडियो को शेयर कर लो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं एंबुलेंस फॉर स्ट्रीट एनिमल्स की बात करते हैं। तो ये बोलेंगे कि इंडिया की पहली एंबुलेंस जो है वो बनाई गई, आ, मतलब कि बनाई गई है तो ताकि जो स्ट्रीट एनिमल्स है उनके लिए, तो इंडिया की पहली एंबुलेंस सर्विसेज जो है वो दी गई है स्ट्रीट एनिमल्स के लिए। तो ये किसने लॉन्च किया है? ये सर्विस लॉन्च की गई है तमिलनाडु के द्वारा, यानी कि पर्टिकुलर बात करें चेन्नई के द्वारा जो है वो लॉन्च की गई, इंडिया की पहली ये बन जाती है हमारी एंबुलेंस सर्विसेज। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं स्पोर्ट इवेंट्स की बात करते हैं। अब स्पोर्ट्स इवेंट्स की भी आपकी एक सेपरेट वीडियो आएगी, यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करूँगा, एक सेपरेट वीडियो की डिटेल में होगी, वहाँ पे सारे सपोर्ट स्पोर्ट्स इवेंट सब देख लेंगे। फिर I S F R report जो होती है आपकी फॉरेस्ट की रिपोर्ट होती है, तो ये भी दो साल में एक बार आती है, तो ये भी हम जो है सेपरेट वीडियो ला ला के इसको भी डिटेल में हम वहाँ देख लेंगे। फिर हम बात करते हैं संकल्प समर स्मारक की बात करते हैं। तो ये संकल्प स्मारक की अगर हम बात करें तो ये अंडमान निकोबार में बनाया गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की याद में। तो यहाँ पे क्यों बनाया गया हम ये बोलेंगे, आपको पता है थर्टी दिसंबर 1943 में क्या हुआ था, हमारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने आ, आ, हमारा इंडियन नेशनल फ्लैग जो है उसको होस्ट किया था, तभी जाके हम बोलेंगे कि ये तो उन्होंने ये जो हमारा इंडियन फ्लैग जो है उसको वहाँ पे होस्ट किया था, कहाँ पे? पोर्ट ब्लेयर में। पोर्ट ब्लेयर कहाँ पे लोकेटेड हमारा? अंडमान निकोबार में। तो इसलिए वहाँ पे ये होस्ट किया था इंडियन फ्लैग, तभी जाके हमने क्या किया, संकल्प स्मारक जो है नेताजी सुभाष चंद्र की ही याद में हमने अंडमान निकोबार में जो है वो बनाया है, सेटअप किया है। तो इसलिए इसका आप हल्का सा आइडिया रखो। नेक्स्ट आ गया एन I F T के बारे में, national institute of fashion technology के बारे में। तो हम बात करें कि ये national institute of fashion technology news में इसलिए आई क्योंकि इसने रिसेंटली अभी डिज़ाइन किया है हमारी इंडियन आर्मी जो उनकी यूनिफॉर्म जो है वो डिज़ाइन की गई है एन I F T के द्वारा, तो इसलिए हम बोलेंगे ये न्यूज़ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं कल्पना चावला सेंटर के बारे में बात करते हैं। तो कल्पना चावला सेंटर जो है इसकी इनॉग्रेशन की गई है कहाँ पे? चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी यानी कि पंजाब में की गई है। तो इस सेंटर में क्या किया जाएगा, साइंस एंड टेक के रिलेटेड जो है वो रिसर्च वगैरह जो है वो की जाएंगी। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं ब्रांड इंडिया कैंपेन की बात करते हैं। तो ये रिसेंटली ब्रांड इंडिया कैंपेन जो है वो लॉन्च की गई है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के द्वारा, जिसमें क्या किया जाएगा, जो हमारा एक्सपोर्ट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बूस्ट किया जाए, क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे इंडिया का एक्सपोर्ट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए, हमारे यहाँ से सामान बनकर बाहर कंट्रीज में ज़्यादा जाना चाहिए, जबकि हम इम्पोर्ट कम करें, क्योंकि इंपोर्ट ज़्यादा करेंगे ऑब्वियसली बात है कि हमारा जो पैसा जो है वो बाहर को जाएगा। हम नहीं चाहते कि हमारा पैसा जो है बाहर को जाए, हम चाहते हैं हमारा पैसा जो है हमारे भारत में ही बना रहे और हमारे ही इंडिया की डेवलपमेंट में ही वो पैसे का जो है वो यूज़ किया जाए। तो हम चाहते हैं कि वो पैसा जो है हमारे यहाँ पे रहे, इंपोर्ट हमारा कम हो और एक्सपोर्ट हमारा ज़्यादा हो। और एक्सपोर्ट का एक और बेनिफिट होगा कि हम जब यहाँ पे चीज़ें ज़्यादा बनाएंगे तो हम ये है कि हमारा आत्मनिर्भर भारत जो है वो भी प्रमोट हो रहा है और साथ ही हम बोलेंगे हमारे जो यहाँ की जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज़ हैं, उनको भी एक मौका मिल रहा है ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को बनाने का। तो वो इंडस्ट्रीज़ की भी ग्रोथ होगी, इंडस्ट्रीज़ की ग्रोथ होगी तो ऑब्वियस सी बात है हमारा जीडीपी भी बढ़ता हुआ नजर आएगा और हमारा जो इम्पोर्ट का बर्डन था, जो पैसा हमारा बाहर को जाता था, वो भी पैसा हमारा बाहर को कम जाएगा और उसी पैसे का हम यूज़ करेंगे हमारी इंडिया की डेवलपमेंट में। और यहाँ पे लोगों को जॉब्स भी मिल पाएंगे, क्योंकि जब यहाँ पे चीज़ें ज़्यादा तैयार होंगी बाहर को जाने के लिए तो ऑब्वियस सी बात है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी लोगों के पास ज़्यादा आएंगी। तभी हम बोलेंगे कि हम अपने एक्सपोर्ट को जो है हमारी कंट्री इंडिया जो है बूस्ट करने की बात करती है। तो इसलिए हमने ये ब्रांड क्या इंडिया कैंपेन जो है वो लॉन्च किया है, किसके द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के द्वारा, जिसमें हम क्या करेंगे अपने एक्सपोर्ट को जो है वो बूस्ट करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हमारा बाहर जो है ज़्यादा से ज़्यादा हमारे प्रोडक्ट्स वगैरह बनकर जब बाहर जाएँ, ठीक है। तो फिर उसके बाद हम बात करते हैं आईआईटी की बात करते हैं। आईआईटी न्यूज़ में क्यों है, आईआईटी जो है अभी ये है कि अब्रॉड में यानी कि इंडिया से बाहर भी आपको आईआईटी अब जो इस्टेब्लिश होता है वो दिख सकता है। तो इंडिया जो आईआईटी जो है अब इंडिया से बाहर जो इस्टेब्लिश करने के लिए सोच रहा है, कहाँ पे बनाया जा रहा है, यूएई में, तो इसलिए या, नाम याद रखो। फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट, देखो पर्पल फेस्ट की बात करते हैं। तो पर्पल फेस्ट जो है इंडिया का पहला फेस्टिवल है जिसमें इंक्लूजन की बात करता है कि सबको जो है वो साथ लेने की बात करता है, सबको इंक्लूड करने की बात करता है। तो ये पर्पल फेस्ट जो है इसकी सेरेमनी रिसेंटली कहाँ पे हुई है, गोवा में हुई है, इसलिए इसको याद रखो। यहाँ पे सब जो है सब इक्वल है, ठीक है, सब इक्वल है, कोई आ, कोई जो है वो किसी से भी मतलब कि डाइवर्सिटीज़ नहीं होंगी, ठीक है, सब एक है, ठीक है। तो उसी की बात इंक्लूजन की बात करता है, सब एक समान है, तो इसलिए उसकी बात करता है। उसका सेरेमनी कहाँ पे की गई है, गोवा में की गई है। अच्छा जी, नेक्स्ट देखते हैं, फिर आता है हमारा सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट स्कीम। सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट स्कीम की बात करें, इसकी एक सेपरेट वीडियो आएगी, जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स है पूरे साल की वो हम डिस्कस कर लेंगे, और स्टेट गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम्स है वो सारी हम उसी वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। फिर एक आएगी वीडियो आपकी फीफा वर्ल्ड कप के बारे में, इसकी एक सेपरेट वीडियो आएगी, पूरा फीफा वर्ल्ड कप हम डिटेल में इसका एनालिसिस करेंगे। फिर एक आएगी आपकी खेलो इंडिया यूथ गेम्स, इसकी भी एक सेपरेट वीडियो आएगी, ये भी हम डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करते हैं जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी की ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आपको मिल जाएगी, प्ले लिस्ट में जाओ, वहाँ पे आपको मिल जाएगी इंपॉर्टेंट डिस्कशन के फोल्डर से, वहाँ से आप जो है ये जी ट्वेंटी डिटेल में मैंने करवाया वहाँ से कर सकते हो। आप कुछ प्लेसेस जो है एक साल में कौन कौन सी न्यूज़ में रही है वो प्लेसेस के बारे में भी एक सेपरेट एक वीडियो बनाएंगे। फिर इंपॉर्टेंट समिट्स देखेंगे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट समिट्स आई, इसकी एक सेपरेट वीडियो बना के लाऊंगा। और बजट जो है, बजट को मैंने आपका जो है वो करवा दिया, वो इसी साल आया है तो इस साल की न्यूज़ है ये, तो बजट मैंने आपका ये करवा दिया, बजट जो है वो आप देख सकते हो। बाकी इकोनॉमिक सर्वे की भी आपकी एक वीडियो जो है एक सेपरेट आ जाएगी, इसी साल इकोनॉमिक सर्वे आया तो आपको ये भी वीडियो सेपरेट मिल जाएगी। ये पुराने इकोनॉमिक सर्वे बजट की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये 2023 वाला बजट और इकोनॉमिक सर्वे की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो बजट तो मैं करवा चुका हूँ, इकोनॉमिक सर्वे की एक सेपरेट वीडियो दे दूंगा। और बाकी एक साल में जितने भी हमारे दिसंबर 2022 तक जितने बुक्स और ऑथर्स हैं वो एक सेपरेट वीडियो में आ जाएंगे। और डेज और थीम की बात करते हैं, ये भी एक सेपरेट वीडियो में आपकी आ जाएंगी। और यहाँ से हमारे पूरे 100 जो है कंप्लीट हो जाती है न्यूज़। और फिर उसके बाद एक्सेट्रा मतलब कि और भी दो चार कुछ टॉपिक्स होंगे, टॉपिक्स देखूंगा मैं जो इंपॉर्टेंट मुझे दिखेंगे, वो भी एक सेपरेट वीडियो ला के मैं आपका कवर कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका पूरा एक साल का जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है वो कवर हो जाते हैं।
ठीक है? तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने बस वीडियो को लाइक करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोगों ने क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है फॉर द फर्दर अपडेट्स के लिए, ठीक है? तो बस आपका इतना ही काम बनता है। तो बाकी वीडियो आपको कैसी लगी, हमारा ये इनिशिएटिव आपको कैसा लगा, अगर आपको ये अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में नीचे बताओ कि अच्छा लगा है या थोड़ी चेंजेस लाने की ज़रूरत है। जो चीज़ आपको जैसा आपको लगता है वैसा मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, नेक्स्ट वीडियो में आपको वैसी ही वीडियो जो है वो मिल जाएगी। अगर ऐसी ही कंटिन्यू वीडियो करनी है तो ऐसी ही वीडियो कंटिन्यू मिलेगी, अगर इसमें थोड़ी चेंजेस लानी है तो वो भी बता देना, वैसी नई वीडियो आपको जो है वैसी मिल जाएगी, ठीक है? तो चलो ठीक है, थैंक यू.